स्वर कोकिला Lata Mangeshkar ने आज मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में आखिरी सांस ली। उनकी मौत बानवे वर्ष की उम्र में हुई। वो बीते कई दिनों से कोरोना की जंग लड़ रही थी। Lata Mangeshkar को 8 जनवरी के दिन मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया था, जहां उनके कोरोना के शिकार होने की जानकारी मिली। इसके बाद से ही भारत रत्न में सम्मानित Lata Mangeshkar अस्पताल में जिंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी। Lata Mangeshkar के निधन की जानकारी सामने आते ही पूरे फिल्म जगत में शोक की लहर उठ खड़ी हुई है। इसके साथ ही Lata Mangeshkar के घर पर सितारों का तांता लगना शुरू हो गया है। Lata Mangeshkar के घर पर पहुंचने वाले सबसे पहले अभिनेता अनुपम खेर रहे, जो Lata Mangeshkar के घर जाकर उनकी बहन आशा भोसले से मिले। अनुपम खेर ने शोकाकुल Lata Mangeshkar की बहन और दिग्गज गायिका आशा भोसले से मुलाकात करने के बाद उनकी पहली तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर की है। अनुपम खेर ने ये तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, ये अक्सर सबसे बड़ी मुस्कान होती है जो सबसे गहरे दुख को दिल में छुपाती है। मैं उनकी उदास मुस्कान के जरिए आशा जी के अपनी बहन को खोने का एहसास को महसूस कर सकता हूँ। मेरे लिए भी उनसे लता दीदी के बारे में बात करना बेहद मुश्किल था। उनसे कुछ हंसी साझा की और कुछ आंसू। यहाँ देखिए आप अनुपम खेर और आशा भोसले की ये पहली तस्वीर।